आपके 5 वीडियो अच्छे है ना बेसक आपके चैनल पे 100 वीडियों 200 हो 1000 वीडियों मगर आपके 5 वीडियों है ना तो आप उन 5 वीडियों को फिर से रिवर्स करके और उससे अर्णिंग कर सकते हैं उसके विवर्स को बढ़ा सकते हैं उससे अपने चैनल को ग्रोथ कर सकते ह जिया दोस्तो बहुत इंपोर्टेंट वीडियो बनके आने वाला ये आप लोग इस वीडियो को पूरा वाज कीजेगा मैं कोसिस करूँगा कि कम टाइम में आपको समझा पाऊं दोस्तो आपको बता दूँ कि आप लोग बहुत को जानते क्योंकि बहुत सारे टेकनिकल चैनल को आप लोग सबस्क्राइब कर लिए हैं और एक एगंटे उनको टैम भी देते हैं कभी इनके वीडियो को सामको देखेंगे कभी जैसे खतम होगा उनके देखेंगे उनको देखेंगे देखते तो बहुत हैं आप लोग कन्टीनू टेक वाले चैनल देखते रहते हैं किसी ना किसी बड़े टेक वाले चैनल वालों का मगर आप यहां से यहां से सुना और यहां से निकाल दिया तो उसी तरीके से आप यहां से भी निकाल देते हैं यहां से सुने इधर से भी निकाले इधर से देखे तो इधर से निकाले यहां कि आप उसको फोलो करते ही नहीं हो और नए topic के तलास में take वालो का channel देखते रहते हो तो दोस्तो आप उनी topic में से अपने जो कुछ खास-खास topic है उनको regular कर दो और अभी के नए topic के बारें बताऊंगा फिलाल कुछ ही topic में इसे बताऊंगा देखे पुराने के topic में आपको बताऊंगा पुराने के topic क्या है जिसको आपको continue करना है वो है annotation जो वीडियो के last में चलता है उसको मत छोड़िये वहाँ पे 4 वीडियो necessary डालिये ही डालिये 4 वीडियो के link डालिये ही डालिये ठीक है दोस्तों और बाकी जो आपके वीडियो चल रहा है ना वहाँ पे card जरू डालिये card पांच लिंक देता है card का YouTube आपके वीडियो पे तो वो पांच लिंक को डालिये हाँ बेसक आपको time लगता है मैं बहुत सारे वीडियो को में देखता हूँ भाई लोग कि आप लोग डालते ही नहीं हो ना annotation डालोगे ना card डालोगे भाई वो पांच वीडियो जो आपके अच्छे है ना उनीकी पांच वीडियो का आप card में link डालो annotation में last में जो आता है वहाँ पे link चार का डालो आपका 9 वीडियो वहाँ पे जो है ना आपको अच्छे response देती है पता है आपको 15-30% वहाँ पे आपको लोग जाते हैं आपको वाच करते हैं वीडियो को आपको और बात बता दूँ कि हर channel के पे आपका कम से कम 3 playlist होना चाहिए 3 playlist में आप अलग-अलग category के वीडियो रखिए और उस annotation में और उस card में उस playlist को भी link कीजे ताकि जब वो playlist क्लिक करें तो उनको एक वीडियो नहीं आपके 10-5 वीडियो भी लोगों को दिखाई दे जिसमें से वो क्लिक करें और आपको देखें यह आपको पता है मगर continue करते हैं इसको करो आप अब लेटेस्ट की आपको बता देना चाहता हूँ कि लेटेस्ट की क्या फायदे वाली अभी option आया हुआ है दोस्तो बहुत ही लोग हैं यहाँ पर scientist पड़े हुए हैं और काम भी कर रहे हैं उनके पास एक दो ही वीडियो होते हैं मगर फाड के वो विवर्ज पा रहे हैं जो दोस्तो आपको करना क्या है अगर आपका चैनल टेक का है अगर आपका चैनल कोमेडी का है अगर आपका चैनल इसका है अगर आपका चैनल उसका है एनिटिंग किसी का भी है तो आप उनके जो चैनल को सब्सक्राइब किया है ना तो जब भी वीडियो डाल रहे हैं उनक कमेंट सेक्षन में एक कमेंट जरूर करो आप और कमेंट में ये लिखो लिखो आप ये कि आपका वीडियो मुझे बहुत अच्छा लागा और हाँ एम एक्जामपल आपने मेरे चैनल के नीचे कमेंट किया ठीक है मेरे पास बहुत विवर्स आ रहे हैं अभी अभी आप कि खिर्पया करके मेरे पी चैनल को सब्सक्राइब किजिए मैं भी इनी के जैसा बीडियो डालता हूं इनसे भी अच्छा डालता हूं मैं इनसे इंस्पायर हूं मैं इनको आधर्स मानता हूं ऐसे करके आप घुमाके और संटेंस बनाके मेरे विडियो के नीचे कमेंट किजिए जिनके वेवर्स जादा हो रहे हैं वीडियो के उनके नीचे कमेंट किजिए आप ये कमेंट करना पहुत जरूरी अगर आप ये सारी चीज़े सुरू कर देना सिर्फ टीन टॉपिक बताएं आगे और भी टॉपिक बताऊंगा मगर रेगुलर करना है आपको ऐसा नह से कमेंट करो तो वहां पर एट्रेक्टिव चीज़े लिखो ताकि कमेंट करने वाले भी जिसका चैनल है जिसका वीडियो है वो भी देखे और लोग भी पढ़ें तो कहें यार चलो उसी टॉपिक का स्वासा मैं भी किलिक करके देख लेता हूं इस तरह से समझा के कमेंट लिखे आप फटा फट से ग्रोथ करेंगा और ज्यादा क्या बता हूं इसको रेगुलर करो वह ज्याजाती है को हूंगा और बने रही मेरे चनल के साल साथ इस चनल करना में ओके टिक आपका मैं मॉन्टी हो के बबाए ठीक है